नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपकी अपनी ऑनलाइन क्लास में। मित्रों, आज अपन पढ़ेंगे प्रोनाउन का नेक्स्ट जो पार्ट है वो। इससे पहले प्रोनाउन की एक क्लास हो चुकी है आपके। नेक्स्ट आज अपन शुरुआत करेंगे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस। अब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन किसे कहते हैं आपको ये आज की क्लास में जानना है। कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस। क्या है सेंटेंसेस? फर्स्ट देखिए, I enjoyed my self. अब आपको ये बताना है आई क्या है, तो आप कहेंगे ये तो प्रोनाउन है। कौन सा है? पर्सनल है। कौन सा केस है? सब्जेक्टिव केस है, ठीक है। एंजॉयड ये क्या है? वर्ब है, ठीक है। My self ये क्या है? तो my self क्या है? ये भी प्रोनाउन है। अब प्रोनाउन कौन सा है? ये प्रोनाउन है आपका रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। अब आपने कैसे पहचाना कि ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है? तो ध्यान दे, जिन नाउन के लास्ट में, सॉरी, जिन प्रोनाउन के रूप में जो वर्ड होते हैं, जैसे माई है, योर है, हिम है, हर है, यानी पजेसिव जो केस है, ठीक है, या कुछ में ऑब्जेक्टिव केस है, उनके साथ में क्या लगे? सेल्फ या सेल्फ, एस ई एल एफ या S E L V E S, ये लगने पर क्या होगा? वो रिफ्लेक्सिव होगा। अब आप में से कुछ के दिमाग में ये प्रश्न भी आ रहा होगा कि सेल्फ या सेल्फ लगने से क्या रिफ्लेक्सिव भी बनता है, एम्फेटिक प्रोनाउन नहीं बनता क्या? जी, उसको भी पढ़ेंगे, लेकिन रिफ्लेक्सिव को पहचानिए पहले, उसके बाद बाकी की चीज़ें अपने आप ही क्लियर हो जाएगी। कैसे? नेक्स्ट सेंटेंस में देखिए, वी एंजॉयड our selves. अब देखिए फर्स्ट सेंटेंस में I enjoyed my self और सेकंड है we enjoyed our selves. अब फर्क क्या है इन दोनों? सब्जेक्ट चेंज किया गया आई और we, clear है। अब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को पहचानने की सीधी सी एक ही पहचान ध्यान में रखना आपको, वो ये है कि जब वर्ब का ऑब्जेक्ट का ये कार्य करे, कौन? My self है, ओवर सेल्वेज है, your self है या your selvage है, हिम सेल्फ है, ये सारे वर्ड, और वो वर्ड उस सब्जेक्ट पे जोर देता हो, जोर देने का मतलब यहाँ क्या हुआ, एम्फेटिक की बात नहीं हो रही है, ऑब्जेक्ट के रूप में हो वर्ब के, और वो किसके लिए यूज किया हुआ हो, सब्जेक्ट के लिए। ऐसी स्थिति में आप ये पहचानिए कि वो क्या है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। फिर से देखिए नेक्स्ट एग्जांपल। अब बताइए, we enjoyed our self, enjoyed किसने लिया, ओवर सेल्वेज ने। अब ओवर सेल्वेज किसके लिए आया हुआ है, वी के लिए तो आया हुआ है ना, तो ये क्या कहलाएगा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहलाएगा। इसी प्रकार you enjoyed yourself, you enjoyed yourselves. अब यहाँ आप कहेंगे यू तो यहाँ पर भी है और यू यहाँ पर भी है, फिर यहाँ सेल्फ आया और यहाँ सेल्वेज आया, क्यों? तो आपने इससे पहले भी ये चीज़ क्लियर कर ली है, मैंने आपको बताया भी है कि जब यू का मतलब आप अकेले हैं तो सेल्फ है, और यू का मतलब आप सब है यानी प्लूरल फॉर्म में है, तो ऐसी स्थिति में क्या लगेगा, सेल्वेज लगेगा। क्लियर हुई बात? He enjoyed himself, they enjoyed themselves, she enjoyed herself. Next देखिए, नेक्स्ट है the cat was enjoying itself catching the mouse. अब समझने वाली बात यह है कि when self, S E L F, self is added to my, your, him, her and it, and selves plural के लिए our, your, them, we get compound personal pronouns. When these are used as, ये बात ध्यान में रखें, when these यानी ये कंपाउंड पर्सनल प्रोनाउंस जो सेल्फ लगने से या सेल्फ्स लगने से बने हैं, when these are used as the object of a verb, जब इनका यूज किस रूप में हो, वर्ब के कर्म के रूप में, they are called reflexive pronouns. तो ऐसी स्थिति में हम उनको क्या कहेंगे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस कहेंगे। क्लियर हुई बात? देखिए, because क्योंकि they help to reflect और turn the action of the verb back upon the subject itself, क्योंकि ये वापस किस पे एक्शन पे ये टर्न होते हैं वापस, यानी किसके लिए ये वर्ड यूज हुए, सब्जेक्ट के लिए। रिफ्लेक्ट और टर्न यानी किस पे रिफ्लेक्ट और टर्न होते हैं, the action of the verb back upon the subject, वो एक्शन किस पे, एंजॉयड किसने लिया, my self में, तो my self किसके लिए आया, आई के लिए तो आया। ठीक है, तो आशा करता हूं ये बात आपके समझ में आई है। इसके बाद देखिए कुछ और एग्जाम्पल।
अदर एग्जाम्पल्स क्या है? She sorry he hurt himself, she killed herself. अब बताइए हर्ट किसने किया? उसने स्वयं को। स्वयं कौन? ही। शी किल्ड हरसेल्फ, किसको किल्ड किया? स्वयं को। स्वयं कौन? सी। इसी प्रकार से show yourself a man, behave yourself, I washed myself, they patted themselves on the back, now thyself. Thyself का मतलब yourself. Sometimes the reflexive is used after a preposition. कभी कभार रिफ्लेक्सिव जो है वो प्रीपोजिशन के बाद में भी यूज होते हैं। कैसे? He was beside himself with rage. Next, she did it all by herself. Girls went all by themselves. तो आप देख रहे हैं यहाँ पर बाय और बिसाइड के बाद में हिमसेल्फ है, हरसेल्फ है, देमसेल्वेज है, प्रीपोजिशन के बाद में इस रिफ्लेक्सिव का यूज हुआ है। In the following sentences the reflexive is wrongly used. कैसे हैं इन वाक्यों में रिफ्लेक्सिव को रॉन्गली यूज्ड किया गया है, कैसे पहचानिए। फर्स्ट एग्जाम्पल है कि no one knows it better than yourself should be you, यानी कोई बेटर नहीं जानता है आपके सिवा, आप स्वयं के अलावा। तो आप स्वयं के अलावा आप ये सोचेंगे कि यहाँ पर तो क्या आना चाहिए, your self आना चाहिए, जो कि गलत है। क्यों? क्योंकि इसके बाद कौन सा केस आता है? सब्जेक्टिव केस आता है। जैसे Robert and Robert and myself went together, Robert और मैं स्वयं एक साथ गए। बताइए क्या यहाँ पर my self आएगा? जी बिल्कुल नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यह सब्जेक्टिव केस है, एंड के बाद यहाँ वाला भी कौन सा केस आएगा? Subjective case. Clear हुई बात? They selected Hamid and myself. अब बताइए यहाँ पर क्या मिस्टेक है? तो आप कहेंगे कि सर यहाँ देखिए दे जो है वो किसमें है? सब्जेक्टिव केस में, ठीक है। सेलेक्टेड जो कि क्या है? वर्ब है, और हमीद यहाँ पर क्या है? ऑब्जेक्ट। एंड के बाद यहाँ पर भी तो ऑब्जेक्टिव केस आएगा, तो my self कैसे आएगा? क्या आएगा? ऑब्जेक्टिव केस मी आएगा। क्लियर हुई बात? ठीक है। इसके बाद देखिए अपन पढ़ेंगे एम्फेटिक प्रोनाउन।
एम्फेटिक प्रोनाउन, अब इनमें कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक में कोई विशेष फ़र्क देखने को मिलेगा और उसको ही पहचानना है। ठीक है, क्या है वो विशेष फ़र्क, ये देखिए। Look at the following sentences, I myself will take you there. बताइए यहाँ पर क्या बताना है आपको कि यहाँ एम्फेटिक है या रिफ्लेक्सिव है। तो आप यहाँ तो कह देंगे एम्फेटिक है क्योंकि एम्फेटिक पढ़ रहे हैं अभी, लेकिन इन सेंटेंसेस को पहचानेंगे कैसे? अभी जस्ट रिफ्लेक्सिव में हमने क्या बात की थी कि जब वर्ब के ऑब्जेक्ट का कार्य करे ये शब्द तो वो रिफ्लेक्सिव है। नेक्स्ट देखिए, I was just thinking of that myself, क्या है यहाँ पर? Emphatic. You yourself are to blame, यानी यहाँ वर्ब का ऑब्जेक्ट में कोई रोल नहीं निभा रहा है ये वर्ड, तो ये क्या कहलाएगा? एम्फेटिक कहलाएगा। दृढ़ता के लिए दे देमसेल्व्स एडमिटेड it, अब बताइए एडमिटेड का ऑब्जेक्ट का कार्य कर रहा है क्या? नहीं, इट है ये तो, तो देमसेल्व्स दे के साथ इसको एम्फेटिक एम्फेसिस इस पे डालने के लिए, जोर इस पे डालने के लिए इसका यूज हुआ है। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद देखिए, the house itself is good but not the surroundings. अब हाउस के लिए इटसेल्फ आया। The announcement was made by the president himself, president के लिए अनाउंस ये हिमसेल्फ आया। In all these cases the compound personal pronouns, ये बात आप पहले ही पढ़ चुके हैं। कंपाउंड पर्सनल प्रोनाउंस का मतलब हुआ जिनके साथ में सेल्फ या सेल्फ जुड़ा हुआ हो, are used for the sake of emphasis and hence they are called emphatic pronouns. यही कारण है कि इनका जो यूज है वो एम्फेसिस की होने की वजह से इनको एम्फेटिक प्रोनाउन कहा जाता है। They are usually placed immediately, they are usually सामान्यतः, हमेशा नहीं होता ये, placed immediately after the noun और प्रोनाउन। किसके बाद यूज किया जाता है इनका? नाउन या प्रोनाउन, जबकि वो किसके बाद में यूज हो रहे थे? वर्ब। ठीक है। विच दे एम्फेसाइज समटाइम्स, जैसे उदाहरण के तौर पे देखिए, I saw the minister myself. अब आप ये कहेंगे यहाँ पर तो आपने अभी तो बताया कि इनका यूज है वो किसके वर्ब के बाद नहीं होता, तो लेकिन हाँ चलो ये बात ठीक है वर्ब के बाद नहीं होता, लेकिन कई बार एम्फेसाइज करने के लिए इसको इसका प्लेस चेंज भी कर दिया जाता है। फिर क्या हुआ? आपको तो मेन बात कौन सी याद रखना है, क्या वो वर्ब का ऑब्जेक्ट का कार्य कर रहा है क्या?
समझ में आई बात? अगर वो वर्ब का ऑब्जेक्ट का कार्य कर रहा है तो वो रिफ्लेक्सिव है, अदरवाइज वो क्या है, एम्फेटिक है। अब यहाँ देखिए, आई सा द मिनिस्टर, अब सा वर्ब है और इसका ऑब्जेक्ट क्या है, मिनिस्टर, my self तो नहीं है ना, ठीक है। तो अब इसको चाहे यहाँ लिखो या फिर यहाँ लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एम्फेटिक ही है। He said to himself, उसने ये बात स्वयं से कही, ये बात उसने स्वयं से कही, तो खुद के लिए यूज हुआ, एम्फेटिक के लिए, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट, डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन। अब संकेत वाले प्रोनाउन कौन से हैं? The pronouns which are used to point out the object to which they refer are called demonstrative pronouns. जो सर्वनाम किसी संज्ञा यानी नाउन की ओर संकेत करता है और उस संज्ञा के स्थान पर उसका प्रयोग होता है तो उसको क्या कहेंगे? डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन कहेंगे। डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन में कौन-कौन से होते हैं आपके? तो डेमोस्ट्रेटिव में देखिए, दिस इज माई पेन। अब बताइए यहाँ कोई पेन पड़ा है और इसको क्या किया गया है, इंडिकेट किया गया है कि दिस इज माई पेन, तो ये क्या हुआ, क्या हुआ ये demonstrative pronoun. These are sweet mangoes, यहाँ मैंगोज पड़े हैं और इसके बारे में कहा गया है कि these are sweet mangoes. अब बताइए दीज क्या है, demonstrative pronouns. Both cars are good but this is better than that, तो this, that, these, those ये क्या है, demonstrative pronoun. This, these, that, those के बाद कोई संज्ञा नहीं है और इनका प्रयोग अकेले ही हुआ है, इसलिए ये डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन है। यदि ये शब्द किसी संज्ञा के पहले प्रयोग होते हैं तो ये विशेषण यानी एडजेक्टिव का कार्य करते हैं, तब इन्हें डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव कहते हैं। देखिए इस बात को अच्छे से समझिए। यहां उदाहरण देखिए, फर्स्ट एग्जांपल है दिस इज ए पेन। अब बताइए यहां कोई पेन पड़ा है, उसके बारे में बोला गया है कि दिस इज ए पेन, This is a pen. अब बताइए यहाँ दिस क्या है, तो आप कहेंगे ये तो डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन है। अब मैं ये बोलूं कि this pen is mine, this pen is mine. अब बताइए पेन क्या है, नाउन है। और अभी अभी बोला मैंने कि नाउन से पहले अगर इनका यूज हुआ है तो नाउन से पहले यूज होने वाले शब्द क्या होंगे, या तो वो एडजेक्टिव होंगे या फिर वो क्या होंगे, डिटरमाइनर्स होंगे, या फिर क्या होंगे वो पार्टिसिपल्स होंगे। तो नाउन से पहले यहाँ पर दिस किसका कार्य कर रहा है, डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव का कार्य कर रहा है। तो आशा करता हूँ आपके ये बात भी अच्छे से समझ में आई हो। चलिए कुछ और एग्जाम्पल के माध्यम से हम इनको समझते हैं। देखिए यहाँ पर डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन की बात हो रही है इधर, और इधर हो रही है डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव की। बिल्कुल आपके तीन चार उदाहरण से ये चीज़ स्पष्ट हो जाएगी कि कौन से डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउंस होते हैं और कौन से डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव होते हैं। फॉर्मूला आपको इतना ही याद रखना है, अगर इनका प्रयोग नाउन से पहले हुआ है तो ये क्या है, एडजेक्टिव हुआ है, और लिंकिंग वर्ब के साथ हुआ है तो सीधी सी बात है ये क्या है, प्रोनाउन। कैसे, देखिए दिस इज माई बुक. अब बताइए this is my book, this के बाद कोई नाउन है क्या, नहीं है, इज है जो कि लिंकिंग वर्ब है, तो ये क्या है, pronoun. This book is mine. अब बताइए यहाँ पर दिस बुक, बुक क्या है, नाउन, नाउन से पहले यूज हुआ तो क्या हुआ, जी बिल्कुल सही, एडजेक्टिव हुआ। नेक्स्ट देखिए that is your house, that house is yours. फिर वही बात, नाउन से पहले प्रयोग हुआ तो एडजेक्टिव हो गया, otherwise pronoun. These are sweet mangoes, these mangoes are sweet, mangoes noun है तो एडजेक्टिव हो गया इससे पहले दीज, और यहाँ पर क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया। Such was not my intention, such was verb पहले हुआ है, लिंकिंग वर्ब से पहले सच का यूज हुआ है तो प्रोनाउन का कार्य कर रहा है। और यहाँ देखिए I don't like such boys, boys क्या है, नाउन, नाउन से पहले क्या हुआ, सच, तो क्या कहलाया, एडजेक्टिव। कौन सा, डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव। इसके बाद देखिए next, sometimes one and such are also used as demonstrative pronouns. Demonstrative pronoun के रूप में इसका यूज कैसे किया जाता है, जैसे such was not my intention, if you are a teacher prove yourself such. तो वन और सच का यूज किस रूप में, डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन के रूप में भी यूज होता है। क्लियर हुई बात, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट है आपके इंडेफिनेट प्रोनाउंस।
इंडेफिनेट प्रोनाउंस यानी अनिश्चयवाचक सर्वनाम। The pronouns which refer to persons or things in a general way but do not refer to any person or thing in particular are called indefinite. जिनका यूज जनरल वे में हुआ हो, किसी पर्टिकुलर वे में नहीं हुआ हो। जिस प्रोनाउन का प्रयोग किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए न हो, बल्कि सामान्य रूप से व्यक्तियों या वस्तुओं का उल्लेख करने के लिए हो, उसको इंडेफिनेट प्रोनाउन कहते हैं। कौन कौन से हैं ये देख लीजिए। One, none, some, somebody, anybody, all, they, few. इसके अलावा many, everyone, everybody, nobody, something, nothing, everything. इनमें से कुछ शब्द एडजेक्टिव की तरह भी प्रयोग होते हैं, इस बात को अच्छे से दिमाग में रखें। तब इनके बाद नाउन आते हैं, इंडेफिनेट प्रोनाउन के बाद नाउन नहीं आते। बस आपको यही बात अच्छे से दिमाग में रखना है। कौन सी बात? नाउन वाली। उदाहरण के तौर पे देखिए, the body forms are more frequent in speech in, देखिए क्या है, एवरीबडी, एनीबडी, नोबडी, समबडी। ठीक है, यहाँ थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक है, देख लेना आप। तो any forms are more common in writing, anyone, everyone, someone, no one. अब पहचानना क्या है इन चीज़ों को देखिए। वो तो थे कुछ वर्ड्स जिसमें बडी या एनी लगता हो। अब देखिए मेन बात ये कि इंडेफिनेट प्रोनाउन कैसे होंगे, इंडेफिनेट नंबरल एडजेक्टिव कैसे होंगे। संख्या बताने वाले तो नंबरल हो गए, एडजेक्टिव में अपन इनको और डिटेल से पढ़ेंगे कौन कौन से होते हैं। देखिए सम आर बॉर्न ग्रेट, तो बताइए यहाँ पर आर है जो कि लिंकिंग वर्ब के रूप में यूज हुआ है, तो सम क्या है, indefinite pronoun. He will deceive us one day, day क्या है, नाउन के रूप में है, तो वन क्या हो गया, नंबरल एडजेक्टिव के रूप। One of us will help you, pronoun के रूप में है। Any boy, any boy, boy क्या नाउन, तो एनी क्या हो गया, एडजेक्टिव। कौन सा, नंबरल, कौन सा, इंडेफिनिट। ठीक है। ऑल is well, all किस रूप में यूज हुआ, प्रोनाउन के रूप में। सम मिल्क, मिल्क क्या है, नाउन, नाउन से पहले सम आ गया तो क्या हो गया जी, बिल्कुल एडजेक्टिव हो गया। इसी प्रकार से none of this, none of his books are good, none क्या है, किस रूप में है? बिल्कुल प्रोनाउन के रूप में है। और यहाँ पर फ्यू वर्ड्स, वर्ड्स क्या नाउन, तो फ्यू क्या हो गया जी, एडजेक्टिव के रूप में, कौन सा, नंबरल इंडेफिनेट वाला। नोबडी will और ऑल बुक्स, बुक्स नाउन है तो इससे पहले ये क्या हो गया, अब आप बिल्कुल अच्छे से पहचान लेंगे, जैसे न्यूज़ नाउन है तो नो क्या हो गया, numeral adjective. Clear. There is somebody at the door, affirmative sentence की बात हो रही है। Can I get something to eat, request की बात हो रही है। Did anybody telephone, question की बात हो रही है। तो इस प्रकार से इनका यूज होता है। तो आशा करता हूँ ये बात भी आपके समझ में आई होगी। तो साथियों आज के क्लास में बस इतना ही। आगे की क्लास में अपन पढ़ेंगे एडजेक्टिव के बारे में, विशेषण के बारे में। अभी तक आप लोगों ने कुछ प्रोनाउन के बारे में पढ़े और प्रोनाउन में आपने कौन-कौन से पढ़ लिए अभी तक। पर्सनल प्रोनाउन आपने पढ़ लिए, इसके अलावा आपने रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन भी पढ़ लिए थे, इसके अलावा आपने एम्फेटिक प्रोनाउन पढ़ लिए थे, इसके अलावा आपने डेमोन्स्ट्रेटिव भी पढ़ा था, इंडेफिनेट भी पढ़ा था, इंटरगेटिव पढ़ा, डिस्ट्रीब्यूटिव पढ़ा, रेसिप्रोकल पढ़ा और रिलेटिव प्रोनाउन पढ़े। तो इस प्रकार से आठ नौ प्रकार के आपने प्रोनाउन पढ़े। उम्मीद है कि आप लोगों के अच्छे से ये बात समझ में आई होगी, और अगर आपके समझ में आई है तो आगे भी मेरी यही कोशिश रहेगी कि जितनी क्लास में आपको या यूट्यूब पर अवेलेबल करवाऊंगा उनको और बेटर समझाने की कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इतना ही। Okay, thanks.